हेलो ऐक्यों क्लासं कैसे हैं आप सभी आई कोव आप सभी अच्छे होंगे और जमप कर अपनी अच्छे हषी प्रेषिन कर रहे होंगे चलिए आपकी प्रेषिन को थोड़ा सा ओर आप के बढ़ाते हैं और अपने टोपिक में कुछ और आगे नया पढ़ arranged हम टोपिक जसे हमने monitor policy का meaning देख लिया है monitor policy कौन बनाता है MPC के बार में हमने पढ़ लिया है अब हम पढ़ रहे थे monitor policy tools जिसके अंदर दो टाइप के tools थे quantitative tool और qualitative tool quantitative tool के अंदर हमने direct tool पढ़ लिया था और last class में हमने देखा था कि इनको quantitative tool क्यों कहते है डारेक्ट टूल क्यों कहा जाता है इन डारेक्ट टूल क्यों कहा जाता है और लाज्ट क्लास में हमने कम्प्लीट डारेक्ट टूल पढ़ लिया था तो आज की क्लास में हम जो पढ़ेंगे इन डारेक्ट टूल के बारें पढ़ेंगे इन डारेक्ट टूल क्या होते हैं इसक प्रूमेंट है आरगे के पास कि इन पर पूरण नियंतर नहीं होता कि मालेजिए 1000 क्रोड इंफूज करना है market के अंदर तो जरूरी नहीं है किसे complete 1000 क्रोड हो ही जाएगा ठीक है तो इसमें complete control नहीं होता इसलिए indirect tool कहा जाता है ठीक direct दारेक्ट टूल के अंदर सबसे पहले जो पहला जो टूल है ओ एल एएफ है तो सबसे पहले सभी के नाम देगे लेते हैं एल एएफ MSF, Bankrate, OMO, OMO stand for open market operation तो आज इन चारो points के बारे में आज क्लास में हम पढ़ेंगे तो सबसे पहले जो LAF है जिसका meaning है liquidity adjustment facility इसको समझेंगे बिल्कुल detail में और इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं यह जो मैंने last class में पढ़ा दी यहीं चीजे अब मैं सीधा LAF से स्टार्ट करूँगा यह सारी चीजे आमने last class में डिस्कुस की थी ठीक है refinance facility तक हो गया था last class में अब बात आती है LAF 3 ठीक है liquidity adjustment facility अब मैं एक word का meaning आपको देख करके समझाता हूँ facility का मतलब क्या होता है स्टार्ट कुछ adjustment करने के लिए किस चीज़ की स्टार्ट कुछ adjustment करने के लिए क्या adjustment करने के लिए liquidity अब यह liquidity क्या होती है money को या cash को क्या कहा जाता है liquidity कहा जाता है economics की भाषा में तो आप यहां से एक word सीख लें liquidity का मतलब क्या होता है तरलता और तरलता का economics की भाषा meaning क्या है cash cash adjustment करने की सुईदा या money adjust करने की सुईदा इसका meaning क्या निकाला आपने money adjust करने की सुईदा या पैसा adjust करने की सुईदा कैसा पैसे एड़ेस्ट करने की सुईदा भई जब बैंकों के पास पैसा कम हो जाए जिसकी जैसे मार्केट में मनी फ्लो बहुत ज्यादा हो सकता है या बहुत कम हो सकता है उसको एड़ेस्ट करने के लिए या अर्भी के दुआरा एक सुईदा प्रोयाड की गई है उसे को क्या कहते है लिक्विडिटी एड़ेस्टमेंट फेसलिटी कहते हैं जब बैंकों के पास पैसे कम या जाधा हो जाएं जिससे मार्केटिम मनी की supply गहत ज़ादा या कम हो सकती है उसको एड़्जिस्ट करने के लिए उसको क्या कहते हैं LAF कहते है Quickly Capital एड़्जस्मिट फेसलिटी कैसा पैसा कम हो जाए भी बैंकों के पास कौन सा पैसा कम हो सकता है देखो बैंकों को आपने last class में पढ़ा था कि reserve maintain करने पड़ते हैं reward maintain करने पड़ते CRR की form में एक SLR की form में जब कभी bank और पास CRR और SLR को maintain करने के लिए पैसों की कमी हो जाए पैसों की कमी हो जाए तो उस कमी को adjust करने के लिए कोई सुईदा provide की है कि अगर आपके पास कमनी हो जाती है तो उसको कैसे एडजेस्ट करेंगे उसको कैसे ठीक करें उसके लिए आर्वी ने एक फैसलिटी प्रवाइड की है उसका नाम क्या रखा है LAF रखा है मेनिंग संज में आया आपको कि बैंक दो तरह के रिजरोव मेंटेंग रखते हैं एक CRR, एक SLR, CRR, RBA के पास रखते हैं SLR बैंक अपने पास रखते हैं यह महलाज क्लास में डिस्कुस कर चुका हूँ तो इनको दोबार से रिपीट करने हैं कोई फायदा नहीं होगा तो इनको मेंटेंग करने के लिए जब कभी बैंक वे पास पैसो की कमी हो जाती है तो उस कमी को एडजेक्ट करने के लिए उस लिक्विडिटी को एडजेक्ट करने के लिए जो RBI फैसलिटी प्रवाइड कराता है उसको लिक्विडिटी एडजेस्मेंट फैसलिटी कहा जा और LF को इस फैसलिटी को प्रवाइड कराने के दिए RBI ने RBI ने दो टूल प्रवाइड किये हैं, यानि कि मैं कह सकता हूं कि LF के दो पार्ट होते हैं, एक होता है रेपोरेट, एक होता है रिवर्स रेपोरेट, रेट का मतलब क्या अधर दर्फ और कौन सी दर्फ ब्याज क और जो इसके अंदर पैसा ट्रांस्टर किया जाएगा, वो आर्टी इसके थ्रू किया जाता है, और जैसे कि मैंने बताया कि LF के दो कॉम्पोनेंट होते हैं, एक रेपोरेट होता है, एक दूसरा क्या होता है, रिवर्स रेपोरेट होता है, तो इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर reporate क्या होता है reporate की full form होती है repurchase option rate RE का मतलब क्या है RE, RE से मतलब क्या है RE, P से purchase option rate मतलब क्या है कि वह है simple language में बता रहूँ अभी आपको यहाँ पर retail में आगे बता हूँ वह है ब्याज की दर जिस पर commercial bank RPEG से loan लेते हैं उसको reporate कहते हैं ठीक है क्या बता है मैंने that interest rate on which commercial bank borrow money from RBI ठीक उसको क्या कहते हैं reporate कहते हैं अब इसका ठीक उल्टा कर दीजिए reverse reporate reverse reporate वह है ब्याज की दर जिस पर RBI बैंकों से loan लेता है या RBI बैंकों के extra पैसे को अपने पास पार्ड करता है और जो बदले में interest देता है उसको reverse reporate कहते हैं वह ब्याज की दर जिस पर RBI बैंकों के पैसे को लेता है देनी दा लेता है उसको reverse reporate कहते हैं ठीक है तो यह दोनों चीज़े दी गई हैhen ये डोनो चीजे दी गई है पैसे क्यों ajaして करने के लिए सूइदा R.B.E के दौरा जब बैंकों पास पैसे कम हो जाएं तो रेपोरेट पर पैसे उधार ले सकते हैं aja sitting करने के लिए उस requirement को पूरा करने के लिए और जब कभी ज़ादा हो जाएं बैंक वे पास पैसे तो वो reverse रेपोरेट पर RBA को पैसे दे सकते हैं इस लेंदेन को सारे के सारे बैंक कर सकते हैं सिवाए एक बैंक के उस बैंक का नाम क्या है उन बैंक को नाम क्या है RRB आरारबी कौन सी किटाईरी के बैंक है बताइए Regional Ruler Bank छेत्रिय ग्रामिन बैंक शिर्फिस के अंदर participate नहीं करते नहीं तो बाकी सभी बैंक हे रेपोरेट और रिवर सेपोरेट पर रेपोरेट और रिवर सेपोरेट पर लेंदेन कर सकते हैं रेपोरेट हमेशा क्या होगी महेंगी होगी R grandparents हमेशा क्या होगी महेंग योगी or reverseён Bard अपको loan महेंगा देता है bang हमेशा आपको loan महेंगा देता है और आपकी saving सस्ते दाम पर लेता है ठीक, ऐसा ही ऐसा ही landing होता है RBI और bankruptcy Beans में RBI हमेशा महेंगा loan देगा bank मेंग यो देने वाली rate है वो reparate है ठीक है तो रेपोरेट हमेशा बड़ी होती है रिवर्स रेपोरेट से और रेपोरेट और रिवर्स रेपोरेट के जो बीच का डिफरेंस होता है उसको कोरीडोर कहा जाता है कौन सा कोरीडोर लिक्विडिटी कोरीडोर कोरीडोर को मतलब क्या था गली आ रहा यानि कि बीच क का difference, बीच का difference, बीच का gap, गली आ रहा, तो उसको क्या गहा जाता है, liquidity corridor कहा जाता है, LAF is the difference between the reporate and reverse reporate, और या फिर हम इसको liquidity corridor के नाम से भी जानते हैं, तो अब हम पढ़ेंगे reporate और reverse reporate के बारे में detail में, ठीक है, तो reporate की मैंने full form बताई थी, रेपो में, री का अगलब क्या है, री और पी का अगलब क्या है, purchase, वो का अगलब क्या है, option और rate है, repurchase option rate, repurchase option rate का अगलब क्या है, देखो भी, जिस reporate मैंने क्या बताई, जिस ब्यास धर पर commercial bank RBI से loan लेंगे, RBI से जब वो loan लेंगे, तो कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ वो क्या करेंगे, RBI पास गिरवी रखेंगे, कुछ ना कुछ security रखेंगे RBI के पास, कुछ ना कुछ collateral से रखेंगे RBI के पास, उसी के बदले म पर RBI के पास, तो कुछ ना कुछ government securities RBI के पास रखेगा, किस condition पर रखेगा, कि जब भी मैं आपके पैसे वापिस करने ही आँगा, तो मैं अपनी इन securities को वापिस ले जाँगा, ले जाने का मुझा है कि वापिस खरीद लोगा, मैं अभी आपको इतने में बीच कर जा रहा ह लेकिन जब मैं आपकी पैसे लोटाने आँगा, तो यही securities, यही government securities मैं वापिस ले जाँगा, आपसे वापिस purchase कर ले जाँगा, तो इसलिए इसका नाम रख्या है, repurchase, समझे गाया, repurchase करने का हमेशा, बैंक वे पास option होता है, इसी condition पर वो कुछ ना कुछ securities रखकर जाते इसलिए इसका नाम रख्या repurchase option rate, रेपर रेट पर कितने दिन के लिए bank loan ले सकते हैं, maximum 90 days के लिए, तो रेपर रेट क्या है, रेपर रेट is a rate at which commercial bank and other financial institutions, other financial institutions क्या भई, नाबार हो सकता है, सीड भी हो सकता है, कोई NVFC हो सकती है, ठीक है, other financial institutions borrow money from RBI, for a period up to 90 days, maximum 90 days तक इस ब्याज की दर पर loan लिया जार सकता है, अब इससे ज़्यादा की लेना हो, तो वो कौन जी rate होगी, वो bank rate होती है, वो अभी इसके बाद आएगी, clear वाप, मैंने अभी तक क्या बदा है आपको, रेपोरेट है ब्याज की दर होती, जिस पर commercial bank, यानि की जितने भी bank है, सिवाए, RRB bank को वच्छोड़ कर, region ruler bank को वच्छोड़ कर, सभी, जिस ब्याज दर पर RBS loan लेते हैं, 90 दिन तक के लिए, उसको रेपोरेट काते हैं, इसके फुल फॉर्म बताई है, री पर्चेज ऑप्छन रेट इसके फुल फॉर्म बताई है, ऐसे तो मालो कोई भी bank लेने आ जाएगा, कि मुझे 1000 क्रोड़ का लोन चाहिए, मुझे 10,000 का चाहिए, 1,000,000 क्रोड़ का लोन चाहिए, कोई भी कितने भी demand कर लेगा, तो क्या ऐसे जितना भी कोई demand करेगा, और कोई security रख दे, कोई security रख दे bank RBS पास, तो क्या उसको लोन मिल जाएगा, नहीं, यहाँ पर भी एक condition रखे गई है, कि एक bank के maximum जो लोन ले सकता है, RBI से, maximum जो लोन ले सकता है, RBI से, रख पो रेट पर, वो कितना है, 0.5%, 0.5% of NDTL, यानि कि आधा परचेंट, 0.5% of NDTL, अब NDTL क्या होता है, वो last class में पढ़ा चुका हूँ आपको, लेकिन फिर भी यहाँ पर, एक बहुती simple language में आपको बता देता हूँ, NDTL क्या होता है, बैंकों के अंदर, public का जो कुल जमाधन होता है, जो कभी ना कभी bank को return करना है, जो bank की कुल लेविल्टी होती है, उसको NDTL कहते हैं, एक bank को जितना कुल पैसा वापिस public को लोटा रहा है, उसको NDTL कहते हैं, इसको language में और से, मैं इसको definition में लाश लाश में पढ़ा चुगा हो, तो अगर मान लीजिए, एक bank के पास public का कुल 100 रपे है, bank के पास public का कुल 100 रपे है, clear हुआ, 0.5% का मतलब यह है, clear हुआ, और जो SLR securities है, वो bank, SLR securities cannot be used by bank, to borrow money from RBI, जो last class में आपने पढ़ा था ना, SLR क्या होता है, जो liquid asset की form में, bank अपने पास रखते हैं, तो जो रिजर हो था ना, SLR, Settuary Liquidity Race, उसके अदर जो securities रखी थी, भी बगार रखे थे, उस पैसे को RBI के पास गिर्वी रख कर, loan नहीं ले सकता, उस पैसे को रेपोरेट पर loan लेने के लिए, योज नहीं कर सकता है, एक bank, clear हुआ, SLR securities cannot be used by bank, to borrow money from RBI, और मैंने जैसे की बताया था आपको, कि रेपोरेट हमेशा, reverse रेपोरेट से ज्यादा होती है, और इसको क्यों यूज क्या जाता है, to control the inflation, to control the inflation, अब इसको यूज कैसे करते हैं, भी आज की दर है, भी इसको घटाने बढ़ाने से, क्या फरक परता है, रेपोरेट के बारे में सुना तो होगा न, रेपोरेट सुन रख हैना, आज मैंने इसको बिल्कूर डिटेल में बता दिया है, अब मुझे ये बताओ, कि inflation कैसे control होता है, भी आज की दर को गठाने बढ़ाने से, रेपोरेट को गठाने बढ़ाने से, चलो अभी इसको देखते हैं, अगली स्लाइड के अंदर, देखिए, अब मुझे ये बताओ ये, कि रेपोरेट चल कितना रहा है परजेंट में, बताओ ये परजेंट में कितना रेपोरेट चल रहा है, तो अभी बताओ ये, कितना चल रहा है रेपोरेट, जो अभी परजेंट में, first by monthly monetary policy statement के according to 2021 के according जो reporate है वो अभी present में 4.40% चल ज़ए है मैं इसी को लेकर चलता हूँ अगर इस ब्याज की दर को बढ़ा देते हैं या घ्रका देते हैं तो उससे क्या impact पढ़ता है अगर माले जी ये reporate को बढ़ा देते हैं reporate को क्या कर देते हैं बढ़ा देते हैं कितना कर देते हैं 5% कर देते हैं ठीक है अगर 5% कर देते हैं तो इससे क्या होगा बैंकों को महंगा लोन मिलेगा किस से महंगा लोन मिलेगा RBI से महंगा लोन मिलेगा अगर RBI से महंगा लोन मिलेगा तो बैंक भी आगे पब्लिक को महंगा लोन देंगे तो बहुत सारी पब्लिक ऐसी होगी कि उस लोन को महंगा समझते वे वो अपने काम को क्या करेंगे डिले कर देंगे टाल देंगे सोचेंगे कि चलो भई आगे लोन ले ले लेंगे आगे प्रुप्ट पब्लिक ही लोन कम लेगी तो बैंक भी आरगेई से कम लोन लेते हैं ठीक है और बैंक के आरगेई से कम लोन लेगे तो बैंक के पास पैसे क्या होगे कम होने स्टार्ट हो जाएंगे क्या होगे क्या होगे कम होने स्टार्ट हो जाएंगे जब क्या होगा ब्याज की तरह बढ ठीक है जब वो RGA से कम पैसे लेंगे और public भी कम लोन ले रही है तो क्या होगा credit creation यानि कि लोन का creation भी क्या होगा कम होगा और जब market में पैसा कम गया तो money flow क्या होगा money flow भी economy के अंदर क्या होगा कम होगा मेरी बात को समझ पाए चलिए दूसरे तरीके से और समझते हैं अगर रेपोरिट को कम कर देते हैं रेपोरिट को कम कर देते हैं तो क्या होगा रेपोरिट को मानलो 4% कर दिया यानि कि लोन सस्ता कर दिया अब लोन सस्ते हो जाएंगे तो public के बैंकों से लोन लेना ज़्यादा पसंद करेगी बैंकों से ज़्यादा लेने के लिए आएगी जब वो loan ज़्यादा देंगे तो market के अंदर money flow क्या होगा बढ़ जाएगा money flow क्या होगा बढ़ जाएगा तो आपने यहां पर क्या देखा reporate और money flow के अंदर inverse relationship है there is inverse या opposite relationship between reporate and reverse reporate reporate and reverse reporate clear हुआ इसलिए यह inflation को control करने में मदद करता है देखो चीजे महंगी कब होती है ठीक है inflation का मतलब क्या है महंगा ही हो जाना चीजों के price बढ़ जाना ठीक है चीजों के price कब बढ़ते हैं चीजों के price कब बढ़ते हैं जब उसकी supply तो कम होती है खरीदार जादा होते हैं खरीदार जादा क्यों होते हैं क्योंकि लोगों के पास पैसे ज़्यादा है अब लोगों के पास पैसे ज़्यादा है तो ज़्यादा पे करेंगे क्या है ज्यादा पे पे करेंगे तो क्या होगा market में price बढ़ेगा और price बढ़ने किजाने कोई कहते है inflation कहते है अब price कैसे down किये जाए लोग के पास अगर पैसे कम होँगे तो कम खरीदेंगे और कम खरीदेंगे तो market अपने आप से control में आ जाएगी तो लोग कम खरीदे उसके लिए क्या करेंगे loan को high rate कर देंगे ब्याज किदर को बढ़ा देंगे ब्याज किदर बढ़ने से क्या होगा लोगों की purchasing power कम हो जाएगी समझ में आया तो इसका inverse relationship याद रखना है आपको ठीक है अब reverse reporate के बारें पढ़ते हैं reverse reporate क्या होती है reverse reporate के आगे बस reverse लिख दिया गया है यानि की reporate का ठीक उल्टा reporate में कोन लेता था loan बैंक लेते थे देने वाला कोन था RBI था लेकिन reverse reporate में इसका ठीक उल्टा हो जाएगा अब loan देने वाले कोने commercial bank है क्यों दे रहे हो क्योंकि उनके पास surplus money है वो कहीं इसको अपने पास रखेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा चो कहीं ब्याज़दर पर दे दे तो ब्याज़दर किसको दे RBI को ही देते हैं ठीक है तो जिस ब्याज़दर पर commercial bank अपने पैसे को RBI के पास रखते हैं RBI को देते हैं उस ब्याज़दर को reverse reporate कहा जाता है अगर reverse reporate को increase किया जाएगा तो market में money की supply decrease हो जाएगी और reverse reporate को decrease किया जाएगा तो money की supply क्या हो जाएगी increase हो जाएगी इसको table की मदद से देखते हैं इसको table की मदद से देखते हैं reverse reporate कितना चल रहा है reverse देखो rep को कितना चल रहा था 4.4 4.40 तो reverse reporate इससे कम होगा कितना कम चल रहा है 0.75 0.75 ठीक है तो इसमें से कितना और कम कर दोगे बताइए वही जल्दी से बताइए और reverse reporate कितना चल रहा है 3.75 तो ये जो कितना डीफेंस हुआ 0.65 हुआ 75 नी 0.65 हुआ तो जो reverse reporate है वो 3.75 अभी परजेंट में चल रहा है कलीर है तो अब reverse reporate माल लिया ये standard है अब इसको कम या ज्यादा करने से क्या effect पड़ेगा तो अगर माल लो मैं reverse reporate को बढ़ा देता हूँ reverse reporate को बढ़ा कर मैंने क्या कर दिया 5% कर दिया क्या कर दिया मैंने 5% कर दिया तो इसका उपलव क्या है कि bank अपने पास जो पैसे रखेगा उस पर ज्यादा ब्यास दे रहा है तो एक bank है उसकी बात को ध्यान से सुनो अगर वो RBA को पैसे देता है तो कोई risk नहीं क्योंकि उसका पैसे नहीं दूबेगा अगर वो public को लोन देता है तो उसमें ज्यादा risk है तो कम risk कहां पर है RBA के पास है जब पैसा बैंकों की तरफ से RBA के पास जाएगा तो public को देने के लिए जो लोन होगा वो bank के पास क्या होगा कम बच जाएगा क्यों रख दिया RBA के पास पैसा क्यों दे दिया RBA को क्योंकि वहाँ पर safe investment था अब safe investment था तो जो बाकिया बचा पैसा जो public को लोन करों में देगा तो bank के पास को कम बच जाएगा और कम पैसा बचेगा तो कम लोन देगा public को bank के और कम public को लोन दिया तो market में money की supply भी क्या होई कम होई मेरी बात को समझ पाई ठीक है अब reverse reporate के अंदर क्या होता है अगर मालो यह increase की थी मैं इसको decrease कर दूँ क्या कर दूँ decrease कर दूँ और इसको मालो के वल 2% ही रख दूँ मैं क्या कर दूँ 2% अब क्या कर दिया RBI RBI अब बहुत कम interest दे रहा है bank को को RBI को पास पैसा रखने पर RBI को loan देने पर तो आप जो बैंक को ने पैसा रख रखा है RBI के पास तो सोचें यार RBI तो ना के बराबर ही interest दे रहा है कुछ ज़्यादा return नहीं आ रहा है इससे तो अच्छा मैं थोड़ा सा market में ही पैसा लगा दो और थोड़ा सा risk उठा दो तो bank क्या करेंगे RBI के पास पैसा रख रखा है उस पैसे को निकालना स्टार्ट कर दें RBI से उठाना स्टार्ट कर दें कहेंगे भई हम आपके पास नहीं रख रहे क्योंकि आप बहुत कम इंटरस्ट दे रहे हैं और वो क्या करेंगे RBI से उस पैसे को निकाल लेगे उसको निकाल कर क्या करेंगे अपने पास ले आएंगे जब अपने पास लेकर आएंगे तो money with bank क्या हो जाएगा bank में पास पैसा क्या होगा बढ़ जाएगी money की supply क्या होगी बढ़ जाएगी तो यहाँ पर इस तरह से market को control किया जाता है और आपने यहाँ से भी क्या देखा कि there is inverse relationship between reverse reparate and money flow या money supply तो आपसे एक्जामे क्यों कैसे पूछा जाएगा आपसे कि market के अंदर money का flow कम करना है तो आर्वे को reparate के संद्रम में reparate के respect में क्या decision लेना चाहिए market के अंदर money का flow कम करना है तो क्या करें reverse reparate को बढ़ा दे reverse reparate को बढ़ा दे उससे क्या होगा bank अपना पैसे आर्वे पास जादा रखना start कर देंगे आपसे यह कहें कि market के अंदर money का flow कम करना है market के अंदर money का flow कम करना है तो क्या करें reverse reparate को बढ़ा देंगे अगर आपसे पुछे कि market के अंदर money का flow already कम है तो क्या करें कम है तो बढ़ाना है ना भई balance करने के लिए बढ़ाना है तो क्या करें reverse reparate को कम कर दे मेरे साथ से बात संज में आगे होंगी दोनों की दोनों ब्याज की तरे संज में आगे होंगी reverse repo rate के अंदर reverse repo rate के अंदर कितने दिन के लिए लोन ले सकते हैं 90 दिन तक के लिए लोन ले सकते हैं क्या मुझे ये बता सकते हैं कि reverse repo rate के अंदर आरवे के पास कितने दिन तक पैसा रख सकते हैं भई बैंकों की मर्जी है कितने दिन के लिए भी रखे क्या आप जब आप अपने current account के अंदर या saving account के अंदर पैसा रखने जाते हैं तो कुछ उसका time fix करके जाते हैं क्या कि इतने दिन के लिए ही आरवे ही रखेगा अपने बैंक रखेगा अपने पास नहीं ना आपका जब भी मन हो उसको निकाल लो जब भी मन हो उसको डाल लो तो इस हिसाब से होता है reporate और reverse reporate मेरे साब से दोनों ब्याज की तरह थी सहज में आ गही होंगी ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे है MSF rate MSF क्या होता है marginal standing facility rate marginal standing facility rate marginal standing facility rate क्या होती है ठीक है जब बैंक को केवल एक दिन के लिए या मैं कहूं 24 गंटे के लिए मैं कहूं overnight के लिए ही पैसों की जरूरत हो तो उस ब्याज़दर पर ठीक है यानि कि एक दिन की उधार लेने के लिए जो ब्याज की दर लगाई जाती है उस ब्याज़दर को MSF rate कहा जाता है एक दिन के लिए Aardvay से जिस रेट पर पैसा bank उधार लेते हैं उस ब्याज़दर को पर भी क्या होता है गुशना कुछ को लेटरस तो बैंकों को रखनी पड़ेंगे देखो जहां पर marginal word आ जाये उसका मतलब ही होता है single unit किसी चीज की single unit आप किसी चीज की single unit का मतलब क्या है कि जैसे one day है एक दिन time unit है एक दिन कम से कम एक दिन के लिए दिन के साथ से लगता है आपकी saving उधार के लिए जो प्याज कि दर होती है उसको bankrupt rate करते हैं वहाई एक दिन के लिए एक दिन उधार क्यों लेगा कुछ चा कुछ emergency होगी और productivity होगी तो महंगा मिलेगा रैपो रेट से महंगा मिलेगा क्या है रैपो रेट से महंगा मिलेगा तो सर रैपो रेट से महंगा मिल जा तो हम रैपो रेट पर ही न ले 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 और जाद इनके लिए मिल जाए तो भई आप रैपो रेट पर माल लो maximum eligibility है वो पूरा कर चुके maximum loan ले चुके हैं तो अब आपके पास क्या बचता है MSF ही तो बचता है MSF पर loan लेंगे और यहाँ पर चिल्लर में काम नहीं घरता RBI कहता है कि अगर पैसा लेना है तो एक क्रोड के multiple में लेना हुआ यह भी exam में आ चुका है कि minimum amount that can be borrowed from the RBI at MSF rate is 1 crore और in its multiple एक क्रोड या एक क्रोड के multiple में अच्छा maximum कितना loan ले सकता है RBI से कोई bank MSF rate पर तो maximum 2% of end detail अब याद हो चुगा होगा ना end detail क्या है net demand and time liability क्या हो दिसका मतलब पब्लिक की जो cool deposit से किसी bank के पास उसका maximum 2% तक अगर मालों किसी bank के पास 100 रुपे हैं तो end detail 100 है तो उसकी 2 रुपे ही RBI से MSF rate पर ले सकते हैं ठीक है Under MSF Under MSF schedule commercial bank can use their SLR securities to borrow loan from RBI ये most important point है इसको धान रखना जो हमने last rate पढ़ी थी जो रेपर रेट पढ़ी SLR SLR क्या थी कि SLR के बैंकों को अपने pass रकना पढ़ता था रिजराओ के रोब में किस पैसा ठीक है तो जो SLR के अंदर जो security रखे दे जिसे treasury bill वगरा उनको reporate पर loan लेने के लिए use नहीं कर सकता था लेकिन MSF rate पर loan लेने के लिए जो SLR securities है उनको use कर सकते हों क्योंकि यहां पर केवल एक दिन की ही बात है तो एक दिन के लिए RV adjust कर लेता है clear हुआ यह point MSF rate एक दिन के लिए उधार ले जाती है जिसे आज की दर पर ठीक है अगला है bank rate ठीक है bank rate क्या है बही रेपो rate पर कितने दिन के लिए उधार ले सकता था RVI से कोई bank 90 दिन तक maximum अगर 90 दिन से ज़्यादा के लिए उधार चाहिए तो उस rate को क्या कहते है bank rate कहते है यहां पर भी loan कौन लेता है डेखो रेपो rate में भी loan कौन लेता था commercial bank लेता है bank rate पर भी commercial bank लेकिन time period का difference है वहां पर up to 90 days था और यहां पर more than 90 days है more than 90 days है तो it is a rate and which commercial bank borrow money from RVI for a period of more than 90 days 90 दिन से ज़्यादा के लिए जब बैंक को loan लेना होता है तो वो RVI से bank rate पर लेता है ठीक है bank rate को दो अलग नामों से और जाना जाता है bank rate is also known as re-discount rate and penal rate penal rate का बलग क्या है penalty rate ठीक है RBI को bank पर जुर्माना लगाना होता है वो भी bank rate को base rate रखकर लगाती है it is the rate at which RBI re-discount will of exchange also known as re-discount rate मैं इसको अगले page पर explain करूंगा ठीक है इसको re-discount rate या penal rate क्यों कहा जाता penal rate को तो मैं यहीं पर यूज कर दूँगा RBI use the bank rate as penal rate ठीक है इसको जुर्माना penal rate का उलक है जुर्माने वाली दर ठीक है penal rate के रूम में यूज करता है कब यूज करता है जब bank कोई उलंगन कर देते हैं कोई rule regulation break कर देते हैं या SLR या CRR वाली जो minimum requirement थी कि भी इतना प्रसेंट तो रखना ही रखना जो लास्ट लास्ट पढ़ा था वो पूरी नहीं कर पादे फुल्फिल नहीं कर पादे तो penalty लगाता है कि अगर पहले दिन bank के CRR SLR maintain नहीं कर पाई CRR SLR के संद्रम में बता रहा हूं मैं respect में बता रहा हूं अगर पहले दिन CRR SLR maintain नहीं कर पाई bank तो उन पर कितना extra charge लगेगा bank rate plus 3% per annum bank rate plus 3% जो भी bank rate चल जी होगी present में वो plus उतमें 3% extra rate कर दीजिए और per annum के हिसाब से उन पर charge लगता हूं को पे करना पड़ता है अगर second day भी CRR SLR maintain नहीं करता है कोई bank के जब उससे अगले दिन भी maintain नहीं करता है तो उस पर अगला जो charge लगता है bank rate plus 5% per annum bank rate plus 5% per annum यहाँ पर long term के लिए loan लिया जाता है और यह ग्याज के दर थोड़ी महंगी भी होती है इसलिए यहाँ पर collaterals की जोड़त नहीं होती bank can borrow money without pledging government securities to argue बिना securities के भी loan मिल जाता है bank rate पर clear हुआ 90 दिन से ज़्यादा के लिए इसको rate discount rate भी कहा जाता है और penal rate भी कहा जाता है पेनल रेट के लिए लगाने के लिए इसको base मान कर चलता है यह तो point है जो first day और second day यह आपके exam में पूछा जा जा चुका है कैसे question पूछा गया है कि जब कोई bank commercial bank, schedule commercial bank CRR SLR maintain नहीं करता है तो first day क्या penalty लगते है तो आप क्या बताएंगे bank rate plus 3% extra पर रहना, second day bank rate plus 5% extra पर रहना तो यह बताना है आपको exam में पूछे जा जोगे हैं एक इसकोई पूइंट ऐसा नहीं रखूँगा तो exam में ना पूछा गया हो ठीक है, आगे चलते हैं अब bank rate को rediscount rate क्यों कहते हैं वो मैं समझा देता हूँ मानिए यह A person है यह B person है यह A person है यह B person है A person है जो यह कौन है, यह purchaser है यह seller किसी product का ठीक है, यह A माल परचेज करने गया 100 रुपेज का यह A माल परचेज करने गया 100 रुपेज का, लेकिन A के पास पैसे नहीं थे लेकिन A के पास पैसे नहीं थे उधार में ठीक है credit में माल ख्रिद ने गया किसमें credit में B ने कहा भैट ठीक है एक bill लिख कर दे दो उस पर sign करके दे दो ठीक है और मैं एक bill लिख देता हूँ ठीक है और उस पर आप sign करके दे दीजिए कि आपने कितने महीने के लिए उधार कर लिया है और कितने रुपे एक्स्टा चार्ज लग जाएंगे माल लिजिए यहाँ पर मैं रख देता हूँ कि 3 मंथ के लिए क्रेडिट है और 3 मंथ के बाद 100 रुपेज का तो माल ही है और इसको कितना पे करना है 130 रुपेज पे करना है कितना पे करना है 130 रुपेज पे करना है 3 महीने के बाद total मिलाकर 130 रुपे पे करना है इस sign पर A signature करेगा वापिस B को दे देगा अब इसको क्या रहेंगे बिल कहेंगे ठीक है यह बिल है after one month B को emergency में बहुत कुछ पैसों की जरूरत पड़ गई ठीक है क्या हो गया कुछ पैसों की जरूरत पड़ गई अब जरूरत पड़ गई है तो क्या A पैसे देगा यह तो अभी पैसे नहीं देगा अब A पैसे नहीं देगा तो कहा जाए तो B गया अपने bank के पास और bank को कहा कि मेरे पास मुझे कुछ पैसों की जरूरत है bank ने कहा कि कुछ securities ले आए bank B ने कहा मेरे पास कुछ securities तो नहीं है हाँ एक bill है हाँ एक bill है और उस bill को अगर कुछ आप दे सकते हैं तो मुझे देगे बैंक ने का ठीक है वो बिल ले आईए वो बिल ले आईए मेरे पास मैं उसकर कुछ पैसे आपको दे दूँगा तो 130 रुपे का बिल लेके गए ठीक है जिसमें से एक महिना चलो अभी नहीं हुआ है माले जिए तो इसमें से 30 रुपेज डिटक करके 30 रुपेज डिटक करके 100 रुपेज किसको दे दिये बी को दे दिये किसने बैंक अब यह जो बिल है यह किसके पास रहेगा बैंक के पास रहेगा बैंक ने क्या किया है बी का बिल डिसकांट कर दिया है बी को अपने पैसे मिल गए अब तीन महीने पूरे होने के बाद ए पे क करेगा बैंक को अगर E-Pay ॐ करेगा तो एक डिफॉल्ट कहलाएगा उसमें बीगा कोई रोल नहीं होगा क्लिर है अब बैंक को भी अचानक से पैसों की ज्रूत पड़ गई बैंक कहा गया आरप्या के पास गया अब बैंक कहा गया आरीबे के पास गया ठीक है और और आरीबे के पास गया और कहा हुझे कुछ पैसल जूरूत है मैं security के तूर पर collateral के तूर पर यह bill रख देता हूं यह bill रख देता हूं और अब आरगी कहेगा कि मैं इस पर कुछ चार्ज लूँगा 130 रुप्य का बिल है तो मैं इस पर कितने डिड़क करूँगा जितनी bank rate चल रही है जितनी bank rate चल रही है अब bank rate जितनी भी चल रही होगी अब फर्जेंट में ठीक है बैक रिट जितनी भी चल रही में ठेक की थे कोई seller ठापरेजर साव से टो है इस कि इसी बिल गो री डिसकाउंट किया गया इसलिए स्ट्रीट रिपेंक र्ण्रेंट क्या ईसिलिए इसलिए इसलिए bank rate को辦法 री डिसकाउंट रैट भी कहते हैं पंक्रेट को प्लस जब आप एक्जाम देने जाएंगे एक्जाम में भी आती हैं तो किसी website से या मेरी वीडियो से पढ़ेंगे, हो सकता है, आप कुछ time के बाद पढ़ रहे हो, मेरी वीडियो को watch कर रहे हो, पुछ time तक rates वगरा change हो जुकी हो, तो आपको present जब भी rate जाननी हो, तो किसी भी website पर या किसी भी video से ना देखे, किसी book से ना देखे, present rate देखनी है आपको, तो सीधा RBI की website पर जाएं, RBI की website क्या है, rbi.org.in, अगर mobile में run कर रहे हैं, तो बिल्कुल नीचे की तरफ आ जाएं, और अगर आपको desktop में, laptop में use कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपको left corner में rates दिखाए देएंगे, current rates वहाँ पर click करेंगे, सारे rates दिखाए दे जाएं मैं आपको एक website का screenshot दिखा देता हूं, आपको, तो आप जब भी यहाँ पर देखेंगे, और आप अपने left corner में आईए, यहाँ पर policy rate लिखा होगा, policy rate पर जैसे ही click करेंगे, आपके सामने सारे की सारी rate होगे, तो first by monthly monetary policy statement of financial year 2021 की, जो policy rate चल रही हो आज की time में, जो reporate है, वो 4.4% है, reverse reporate है, 3.75% है, और MSF जिसकी बात की हमने MSF और bank rate वो हमेशा mostly same ही रहती है, कोई hard and fast rule नहीं same रहनेगा, लेकिन यह सालों से same ही चलती आ रही है, ठीक है, तो यह कितनी चल रही है, 4.65% चल रही है, अगर आपको CRR और SLR के बारे को जानकारी लेनी है, कि कितनी परसेंट चल रही है, 3 और 18% चल रही है, तो आप reserve रिस्टो पर क्लिक कीजिए, एक्चेंज रेट कितनी चल रही है, तो आप exchange rates पर क्लिक कीजिए, यहां से आपको सारी जानकारी मिल जाएंग तरुन बजाज को Secretary Department of Economic Affairs, ठीक है, यह Economic Affairs के Secretary थे, Economic Affairs Secretary है, तो इनको RVA के Board में सामिल किया गया है, जो मैंने आपको दो तिन लेक्सर पहले RVA के Board बताया दे ना, कोई Government की तरफ से दोनों भी नहीं आते हैं, एक Economic Affairs Secretary और तो एक Financial Secretary होता है, तो उनमें से एक यह है, यहां पर, तर पासा कई जिन पहले License Cancel होगा है, उसके बारे मास अपता है, जितने भी यहां पर What's New में है, यह सारे Important है, यह सारे Points में आपके, कहां पर Clear करूँगा, यह Current Affairs में ले गया हूँगा, यह सारे के सारे Points है, ठीक है, और जितनी भी देखो, एक चीज़ में आपको बता दो, जि मैंने कोई बुक नहीं पड़ी है, कोई ऐसा चीज़ नहीं पड़ी है, ठीक है, नहीं कोई faculty से मैं पढ़ा हूँ, शिर्फ सारगा सारा RBI से और इंटर्स पैदा करना पड़ता है, सारे चीज़ आपने आप समझ में आती है, तो थोड़े थोड़े दिन में, दो तिन दिन म पता चलता रहेगा कि बैंक की में क्या चल रहे है, ठीक है, तो बाकी तो मैं आपको देगी रहा हूँ, आपके एक्जाम लेवल की जानकारी तो, ठीक है, फिर भी मुझसे भी एक्टा आपको जानकारी चाहिए, तो RBI की वैस्टाइट पर जाया करो, जो circular होते हैं, यानि क सब्सक्राइट को, बैंक रेट को, चींज कर दे, आरगे, तो उसे क्याट पर दा, दोनों सेम रहती है, तो मैं दोनों का एक्जामपल सेम लेकर चलता हूँ, कितनी चल रही अभी, 4.65% चल दी है, 4.65% चल दी है, ठीक है, तो बैंक रेट क्या थी, जब 90 दिन से ज़्याद होती है, बैंकों को, प्लस जब CRR और SLR maintain ना गरपाएं, तब रिक्वार्मेंट होती है, ठीक है, तो अगर मालो इसको बढ़ा कर 6% कर दिया जाए, तो क्या होगा, तो बैंक कम लोन लेंगे, जब लोन महंगे हो जाएंगे, कम लोन लेंगे, तो बैंक क्या होगा, कम होगा मार्केट में पब्लिक भी लोन कम लेंगे, तो credit creation कम होगा, और मार्केट में money का flow कम होगा, और जब व्याज के दर को मालो 3% कर दिया, सस्ता कर दिया, पहले बढ़ाया था, अब सस्ता कर दिया, तो सस्ता कर दिया तो जो बैंक है, जो RGC ज़्यादा लोन उठाएंगे, money with bank ज़्यादा होगा, credit creation यानि की loan ज़्यादा बाटे जाएंगे, और market money का flow बढ़ जाएगा, तो हर जेंगे पर आपको हर interest rate के साथ है, जो money का flow है, उसके लिए inverse या opposite ratio से मिलेगा, सीधी बात यह है, जो पूछा गया है, उसका उल्टा करके आंसर दे दो, आपसे पूछा ज जाएंगी, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, एक और option बचा है, OMO, OMO क्या होता, open market operation, OMO क्या होता है, जब RBI, government securities की open market में, sale or purchase करता है, market में money की supply को maintain करने के लिए, उसको क्या कहा जाता है, OMO कहा जाता है, जब RBI, government securities को, financial institutions को open market में, यानि की मतल, market में simple मान लो, ठीक है, वहाँ पर sale purchase करता है, money की supply को बढ़ाने अगटाने के लिए, तो उसको open market operation करते हैं, ये word आपको काफी बार news paper में, news में सुनने को दिखाए देता है, कि RBI ने बना OMO perform किया है, RBI OMO करने जा रहा है, 10,000 प्रोड का OMO करने जा रहा है, काफी बार सुनेंगे, अब ये recent के news paper म sale of government securities by RBI from the market और to the market, market में खरीदना और markets में बेचना, ठीक है, when RBI sell the government securities, RBI जब government securities को sale करें, मान लोग bank खरीदेंगे, तो bank उनको खरीदेंगे, bank खरीदेंगे, तो bank वे पास पैसे क्या होंगे, कम हो जाएगे, वो market में कम लोन देंपाएंगे, market money अपनों कम हो जाएगा, when the bank purchase the government securities, they reduce the ability to lend industrial houses and commercial sectors, this reduce the surplus cash, liquidity and credit creation, और credit supply, यानि की कम हो जाएगे, जो मैंने अभी बात होता ही, और जब RBI purchase करेंगे, government securities, bankों से, तो market में, bankों पास पैसे ज्यादा चला जाएगा, तो ज्यादा लोन देंगे, market में, और market में money supply क्या होगी, बढ़ जाएगे, ठीक है, देख पैसे करता है, market से अगर government securities, government securities अगर purchase करता है, तो purchase करेगा, तो bankों को पैसा देना पड़ेगा, तो money with bank क्या होगा, बढ़ जाएगा, और bank के पास पैसा पड़ेगा, तो bank क्या करेंगे उस पैसे को, loan के रूमें बढ़ेगे, तो market money flow बढ़ जाएगा, और जब sell करेगा, ठी कम दिया जाएगा, और market money flow क्या होगा, कम होगा, तो ये impact आपको पता लग गया होगा, OMO का, जब RIA OMO परफॉर्म करता है, क्लिए हुआ, अब मैं आपको दिखावी देता हूँ, recent में TESAPL का ही RBA की वैसाइट नोटिस था, ठीक सब्लोर, अगर आप दी पढ़ना चाहें, एक साथ, बेच भी रही है, और खरीद भी रही है, कुछ security को बेचेगी, कुछ security उसको खरीदेगी, ठीक है, कितने रोपे की, 10,000 करोड, ठीक है, for 10,000 करोड, ठीक सब्सक्राइब को, तो ये सारे details हैं, ये आपकी समझ के इसे बहार की चीज़े हैं, और मैं भी इनको नहीं समझ जाओंगा, मेरे लिए बहुत simple हैं ये चीज़े, लेकिन आपके exam में नहीं आएंगी, ये चीज़े आपके exam में नहीं आएंगी, समझना चाहें, तो इसको पढ़ना चाहें, तो इसको download गार क्या पढ़ भी लेना, ठीक है, तो ये आप चीज़े पढ़ भी सकते हैं, तो मैं तो एक दिखाना चाहरा था कि ओमो कैसे होता है, आपको मिल जाएगा, ये अनॉंस किया है, बाद में के result आएंगे, किसको कितने बेची गई, किसको ख्रीदी गई, ठीक है, ये सारी चीज़े आते है, अगर great amount कितना है, total amount कितना है, तो इस तरह की news भी आती है, आप quantity to tools थे, हमारे वो complete हो गए है, आज की class में, सारे के सारे, अगली class में हम quality to tools को पढ़ेंगे, और सारे के सारे एच साथ पढ़ लेंगे, वो ज़्यादा बढ़े नहीं है, तो सबसे ज़्यादा मेहनत थी, वो quantity to tools में थी, तो एक side हमारी complete हो गए tools की, next class में इस से आगे पढ कर दो आप, ठीक है, यहां मेरे WhatsApp नंबर पर पोज सकते हैं, वहां पर भी मैं आपको reply करता हूँ, plus अगरे class में इस से आगे बढ़ेंगे, और monitor policy को complete कर देंगे, और धीरे इस complete series को, जो मेरे पूरी series start की है, इसको complete कर देंगे, और अगर आपको वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है, और चैनल को तो आपने subscribe करी रखा होगा, तभी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर नहीं भी गया है, तो अभी कर दीजिए, plus जो गया आपके friends से preparation में है, जो government job की preparation कर रहे हैं, बैंक्री sector की preparation कर रहे हैं, उनको ये वीडिय next class me, have a nice day, thank you class.